Hey guys, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम तीन ऐप्स के बारे में बात करेंगे जो कि कमाल के हैं और आप लोग इसे डेली यूज़ कर सकते हो एंड आप लोगों के लिए डेली यूज़फुल रहेगा। आप लोग व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टा जो भी चलाते हो तो ये जो उसमें से दो जो ऐप्स है ना वो आपको डेली लाइफ में यूज़ होने वाला है और जो तीसरा जो हमारा ऐप रहेगा वो दोनों से अलग रहेगा। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा तभी जाके आप सारा चीज़ें सीख पाओगे। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने के पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो आपको पता है कि क्या करना है। चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को भी प्रेस करो एंड हाँ, वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो उस टाइम पे आपको वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, व्हाट्सअप पे, इंस्टा पे ऐसे कई सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे ऐसे लोग हैं कि हमारा जब हम मैसेज करते हैं तो उन लोग क्या करते हैं कि हमें इग्नोर करने लग जाते हैं, है ना। वो क्या करते हैं, ऊपर से मैसेज को देख लेते और वहाँ से फिर ऐसे हटा देते, स्लाइड करके देखते नहीं ये वो मैसेज को, है ना। लेकिन वो पढ़ तो सकते कि ये ये मैसेज है करके। तो एक तरफ से क्या होगी कि हमें इग्नोर कर रहा है। लेकिन हाँ, आप लोग अगर चाहते हो कि वो मैसेज को देखे कि हमने क्या मैसेज किया और हमें पता भी लगे कि वो वहाँ पे ब्लू टिक अगर आ जाए तो हमें पता लग जाता है कि मैसेज ने उसने देखा है। अगर देखा तो ज़रूर से रिप्लाई देगा, क्योंकि अगर नहीं देखा होगा तो हम कुछ बोल भी नहीं सकते कि तूने मैसेज तो देखा कि रिप्लाई क्यों नहीं दिया। लेकिन यहाँ पर आपके मैसेज भी देखेगा और रिप्लाई भी ज़रूर करेगा। तो उसका नाम है व्हाट स्पॉइलर। तो आपको ये डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप लोग यहाँ पे क्या करना, ये जो स्पॉइलर अलर्ट लिखा है आपको यहाँ से कुछ एडिट करके कुछ भी लिख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर अगर वार्निंग लिख देता हूँ, व्हाट स्पॉइलर या फिर वॉइस स्पॉइलर जो कुछ भी पहले था वो भी रख सकते हो, या फिर आपका जो इच्छा होता है आप यहाँ पर रख सकते हो। तो मैंने वार्निंग लिखा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हेलो। आपको क्या करना है, हेलो लिखने के बाद आपको कर देना है कॉपी टू क्लिपबोर्ड, ठीक है। सो यहाँ पे कॉपी टू क्लिपबोर्ड करने के बाद यहाँ से मैं आपको मैसेज करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने गया यहाँ पे और यहाँ पे मैंने इसको कर दिया पेस्ट। पेस्ट करने के बाद यहाँ से मैं सेंड कर दिया। अब गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैसेज जो है आ चुका है, लेकिन ऊपर से वो देख नहीं सकता कि एक्चुअल मैसेज क्या है। वार्निंग दिखाएगा, जो मैसेज है मेन मैसेज वो हाइड कर देगा। तो उसको देखने के लिए ज़रूर से मैसेज को तो क्लिक करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, क्लिक किया और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो रीड मोर। जैसे ही वो रीड मोर पर क्लिक करेगा वैसे ही यहाँ पे हेलो लिखा आ जाएगा और वो हमारा तरफ से हम जब देखेंगे मैसेज को तो पता लग जाएगा कि उसने मैसेज देखा है। तो गाइज ये वाला जो ऐप्स है वो बहुत ही यूजफुल होने वाला है, ठीक है, आप लोगों के लिए। तो ये वाला ऐप को डाउनलोड कर देना, मैंने वैसे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद गाइज हमारा आता है सेकेंड ऐप। अब अगर आपको टाइम पास करना है किसी के साथ, यानी कि वैसे वाला टाइम पास नहीं है, ऐसे आपका जो टाइम है यानी कि मस्ती मजाक करना है आपको किसी के साथ, अगर बातें कर रहे हो तो मस्ती मजाक आपको चाहिए, तो उसमें क्या कर सकते हो, उसको थोड़ा सा आप यानी कि हैरान कर सकते हो कि ये कैसे कर रहा। तो आप लोग एक ही मैसेज को जितने बार चाहो उतने बार एक साथ में आप जो है भेज सकते हो उसको। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि उस एप्लीकेशन का नाम क्या है। उस एप्लीकेशन का जो नाम है वो है टेक्स्ट रिपीटर।
अब आपको ये भी डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। अब फॉर एग्जांपल मैं अगर यहाँ पे चाहता हूँ कि तो गाइज ये ये जो ऐप है ये एड्स आता है इसमें, क्योंकि ये सस्ता है, इसमें कुछ ये नहीं है, तो एड्स को थोड़ा सा ये कर लेना। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं लिख लेता हूँ हेलो। अब यहाँ पे आपको कितनी बार चाहिए, जैसे कि मुझे यहाँ पे 1500 बार मुझे हेलो सेंड करना है, वो भी एक ही साथ। अब अगले वाले को जैसे सेंड करोगे वो सोच में पड़ जाएगा, यार 1500 बार हेलो इतने कैसे टाइप किया तूने। तो आपको क्या करना है, यहाँ से सबसे नीचे देख सकते हो सेटिंग का ऑप्शन है, आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऐड आएगा, ठीक है, इसको आपको कैंसिल करना है। यहाँ से ऐड को कैंसिल करने के बाद ऊपर आप देख सकते हो tip repeat text with space, आपको स्पेस के साथ अगर टेक्स्ट ये करना है तो इसको आपको चेक इन करना है। Repeat text with new line, दूसरे लाइन में जैसे आप आपने हेलो लिखा, ठीक है, दूसरे बार जब हेलो आएगा तो उसके नीचे आएगा, फिर तीसरी बार उसके नीचे आएगा। अगर इसको ऑफ करते हो तो एक ही लाइन में हेलो आएगा, हेलो फिर उसके साइड में हेलो, फिर उसके साइड में हेलो, ऐसा आएगा। अगर आप ऐसे चाहते हो तो न्यू न्यू लाइन में वो हेलो जाएगा, मैसेज जाएगा। उसके बाद repeat text with vertical space, तो जो मैसेज रहेगा वो हर एक मैसेज के बीच में एक एक स्पेस रहेगा। अगर आप चाहते हो तो ये भी आप अनेबल कर सकते हो, लेकिन मैं बस दो ही अनेबल किया हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको यहाँ से रिपीट टेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो ओके, सो यहाँ पे आपको क्या करना है, रिपीट टेक्स्ट। अब जैसे मैंने रिपीट टेक्स्ट के आप नीचे देख सकते हो हेलो हेलो नीचे आ चुका है, आपको यहाँ से कर देना है कॉपी। उसके बाद आपको चले जाना है व्हाट्सअप पे एंड यहाँ से आपको कर देना है पेस्ट और यहाँ पे आपको सेंड कर देना है। सो गाइज यहाँ पर आप जैसे सेंड किया हमने, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हेलो हेलो हेलो, ये 1500 बार हेलो चले गया, ठीक है। तो आप लोग जो है किसी को भी इस तरह से हैरान कर सकते हो। तो गाइज ये हमारा सेकेंड ट्रिक है, यानी कि सेकेंड एप्लीकेशन है। अब हमारा जो थर्ड एप्लीकेशन है वो दोनों अलग है इससे। थर्ड एप्लीकेशन क्या है कि आप अपने बॉडी पे कहीं पर भी जो है टैटू बनाना चाहते हो, फोटो एडिटिंग का अगर सीखते हो या फिर फोटो एडिटिंग का आप इंटरेस्ट लेते हो, तो आप टैटू जो है अपने बॉडी पे कहीं पे भी बना सकते हो। तो आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया। स्टार्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से क्रॉस कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे कुछ जो है फोटो सैंपल्स दिया है, आप जो है इन पर भी ट्राई कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इन पे ट्राई करता हूँ, ठीक है। ये वाला मैंने लिया, इसको थोड़ा छोटा किया, ओके, और यहाँ पे मैं बिठा दिया, और सॉरी, देखिए इस तरह से आपको छोटा करना है, बड़ा छोटा जैसे करना है। आप अगर इसका साइड चेंज करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। तो आप गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो, तो ऐसा लगेगा कि ये रियल में जो है बॉडी पर टैटू है। उसके बाद अगर आपको टेक्स्ट वगैरह लिखना है तो भी आप टेक्स्ट वगैरह भी लिख सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जो भी आपको स्टाइल्स लेना है वो स्टाइल ले लीजिए, उसके बाद आपको टेक्स्ट जो भी लिखना है आप लिख सकते हो, देख सकते हो पे। ओके, सो गाइज यहाँ पर अगर आपके खुद के फोटो पे करना है, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ, अगर खुद के फोटो पे करना है तो ऊपर आपको प्लस आइकन मिलता है, प्लस आइकन पर क्लिक करना, फिर यहाँ पे आपको गैलरी वाले ऑप्शन को क्लिक करना और यहाँ से मैं कोई भी एक फ़ोटो ले लेता हूँ। ओके, फॉर एग्जांपल मैं ये वाला फ़ोटो ले लिया, ठीक है। आपको जो साइज़ चाहिए वो साइज़ यहाँ से सिलेक्ट करना। सिलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ से आपको ऊपर राइट क्लिक यानी कि जो राइट टिक था उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सो क्लिक करने के बाद ये फोटो जो हमारे यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद फिर यहाँ से जो है टैटू का आपको सैंपल्स दिया है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से जो है कुछ भी टैटू ले सकते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से ये वाला लेता हूँ, ठीक है। ये जो है नेवी का, ओके। सो यहाँ पे मैं हाथ में लगा देता हूँ, ओके। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऐसा लग रहा है रियल में कि मेरे हाथ में ये टैटू ऑलरेडी बना हुआ है, ठीक है। तो इस ऐप से जो है आप लोग काफ़ी सारे आपको टैटू मिल जाता है यहाँ पे, जो चाहे आप वो लगा सकते हो, जो चाहे आप वो यूज़ कर सकते हो। देखिए कुछ इस तरीके से आपको जो है टैटू मिल जाएगा। आपको यहाँ से एक सेकंड, हाँ, तो यहाँ से मैं इसको खींच के यहाँ पे लाता हूँ और इसको छोटा कर देता हूँ, ओके। सो गाइज यहाँ पर भी देख सकते हो ऐसा लग रहा है कि मेरे हाथ में रियल में टैटू है। तो गाइज आपको ये तीनों के तीन एप्लीकेशन का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। और आपको गाइस वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके जरूर बताना, और हाँ वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय।